Assalamu alaikum dear students, welcome to engineering mechanics statics video lecture series. So in today's video we will discuss another exercise problem from the equilib from the equilibrium of rigid bodies, rigid bodies, non-concurrent and non-parallel force system. So today we have a question: determine the mass of the heaviest uniform bomb bar that can be supported in the position shown in figure if the breaking strength of the horizontal cable attached at C is 15 kilonewton, neglect friction. तो ये कह रहा है कि ये यहाँ पर जो बार है या रॉड है इसका मास फाइंड करे, ये वाला इसका मास फाइंड करे। यहाँ पर एक टेंशन इस केबल में जनरेट हो रहा है जो कि हमारे पास 15 किलो न्यूटन इसकी वैल्यू है। तो टेंशन के साथ साथ इस पर रिएक्शन भी लगेंगे, एक बी पर नॉर्मल में लगेगा क्योंकि इस पर पड़ा हुआ अटैच नहीं है, एक ए पर नॉर्मल पे लगेगा, ठीक है। तो नॉर्मल हमारे पास इस तरह होगा, इस इंक्लाइन प्लेन का नॉर्मल होगा, ठीक है। देखो यहाँ पर जो नॉर्मल इस तरह होगा, और ठीक है, ये हमारे पास नॉर्मल होगा इसका। तो इसके साथ हम आते हैं free body diagram की तरफ जो कि मैंने यहाँ पर बनाया है। तो आते हैं इस सोल्यूशन की तरफ। यहाँ पर इनडायरेक्टली हमारे पास एंगल भी दिया गया है, देखो फोर बाई थ्री ये यहाँ पर, तो ये भी अपने साथ कंसिडर करें, नोट करें। तो यहाँ पर देखो इसका वेट भी होगा, इसके सेंट्राइड पर या इसके मिड पॉइंट पर इसका वेट भी डाउनवर्ड ऐड कर रहा है, इस तरफ इस पर टेंशन लग रहा है, ठीक है। यहाँ पर इस पर नॉर्मल बी पॉइंट पे फोर्स लग रहा है और यहाँ पर नॉर्मल पे ये एन ए फोर्स लग रहा है, चूँकि ये हमारे पास forces हो गए। तो ये देखो अगर इसके लाइन ऑफ एक्शन को मैं थोड़ा एक्सटेंड करूँ, ठीक है, इस तरह इस तरह एक्सटेंड करूँ, और यहाँ पर जो इंक्लाइंड प्लेन था, ठीक है, यहाँ पर जो इंक्लाइंड प्लेन था वहाँ पर मेरे पास इस तरह एंगल दिया गया था। अगर इस लाइन को मैं उठाऊँ यहाँ से और यहाँ ड्रा करूँ तो ट्रायंगल हमारे पास किस तरह हो जाएगा, ट्रायंगल इस पर इस तरह आ जाएगा। तो हमने मैंने वो ट्रायंगल ऊपर बनाया है, ठीक है। ये देखो ये ट्रायंगल आप लोगों ने कंसिडर करना है, ठीक है। ये बात समझो कि मैंने ये किस तरह किया है। अगर ये वाला लाइन ऑफ एक्शन देखो, ये वाला लाइन ऑफ एक्शन यहाँ पर देखो, ये वाला लाइन ऑफ एक्शन है इंक्लाइंड प्लेन पे जो है, ये मैं इधर ड्रा करूँ इस तरह जिस पर फोर्स लग रहा है, तो ये ट्रायंगल भी यहाँ पर इसमें इस तरह आ जाएगा, ठीक है, इस तरह आ जाएगा ट्रायंगल। जब इस तरह आ जाएगा फिर हम इसके अगर यहाँ पर हम एंगल फाइंड करें एक्स एक्सिस के साथ तो यहाँ पर भी हमारे पास वही एंगल होगा। इसका मतलब है कि इसके एस कंपोनेंट के साथ एंगल बन रहा है, तो इसके एस कंपोनेंट के साथ जब एंगल बनेगा तो हम इसके एस कंपोनेंट के साथ कॉस थीटा यूज करते हैं, ठीक है, cos theta N A cos theta S component के साथ। फिर मैंने कॉस थीटा कॉस थीटा की जगह क्या लिखा है, कॉस थीटा बराबर बराबर होता है curly brown hair base by hypotenuse. तो यहाँ पर जो हम ये वाला एंगल लेंगे तो बेस हमारे पास फोर होगा, ठीक है, इसके सामने परपेंडिकुलर होगा और उसके साथ फिर यहाँ पर हाइपोटेन्यूज भी होगा, तो हाइपोटेन्यूज हमारे पास फाइव है, बेस फोर है, तो ये फोर बाई फाइव हो जाएगा। और जो हम इसका वर्टिकल कंपोनेंट लेंगे यहाँ पर इस तरह वर्टिकल कंपोनेंट लेंगे तो ये एंगल जो है यहाँ पर परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज आ जाएगा। परपेंडिकुलर हमारे पास थ्री है और हाइपोटेन्यूज हमारे पास फाइव है, तो ये थ्री बाई फाइव आ गया। अब हमने यहाँ पर क्या फाइंड करना है, हमने यहाँ पर इसका मास फाइंड करना है, तो वो जब हम इसका वेट फाइंड कर लेंगे तो मास भी आ जाएगा। वेट हम किस तरह फाइंड करेंगे, equilibrium के इक्वेशन से, ठीक है।
Equilibrium के इक्वेशन से हमारे पास आ जाएगा। यहाँ पर इस केबल में जो टेंशन पैदा हो रही है वो हमारे पास इसकी वैल्यू गिवन है फिफ्टीन किलो न्यूटन है, ठीक है। अब बस आप लोगों ने जो अननाउंस फाइंड कर लिया, थीटा फाइंड कर लिया, अननाउंस तो अब हम फाइंड करेंगे, लेकिन थीटा हमने फाइंड कर लिया, इंटीग्रल जो गिवन था उसको कंसिडर कर लिया। अब हम आते हैं equilibrium की इक्वेशन की तरफ। देखो equilibrium का इक्वेशन मैंने पहले कौन सा लिया है, सो, जो राइट की तरफ आएगा तो पॉजिटिव होगा, summation of F of x is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पर वो हॉरिजॉन्टली जो फोर्स सेट कर रहे हैं पहले वो लिखो, तो वो पहले यहाँ पर इस नॉर्मल फोर्स का एक्स कंपोनेंट आ जाएगा जो कि एन कॉस थीटा के बराबर है, ठीक है। देखो एन कॉस थीटा के बराबर है, तो उसकी जगह मैंने ये वाली वैल्यू लिख ली N A four by five minus fifteen, fifteen kilo newton जो है वो इसकी ये वैल्यू है, ठीक है, टेंशन की, तो वो मैंने लिख ली। तो इक्वेशन के उस साइड पर ये पॉजिटिव हो जाएगा और जब हम एन ए फाइंड करेंगे फोर उस पर डिवाइड हो जाएगा, फाइव इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एन हमारे पास आ जाएगा eighteen point seven five kilo newton, ठीक है। ये हमारे पास normal reaction at A find हो गया। तो अब हम आते हैं दूसरे इक्वेशन की तरफ, summation of moment at B is equal to zero clockwise को मैंने पॉजिटिव लिया है, तो मैं इस पॉइंट पर मोमेंट जीरो लेता हूँ, फिर देखता हूँ कि अननाउंस हमारे पास फाइंड होते हैं कि नहीं। तो यहाँ पर हमारे पास नॉर्मल पे फोर्स लग रहा था इस तरह, तो जब यहाँ पर नॉर्मल पे, एक मिनट में इसका कलर थोड़ा चेंज करता हूँ ताकि दिखने में आसानी हो। तो यहाँ पर जब ए पर नॉर्मल फोर्स लग रहा था उसके दो कंपोनेंट बन रहे थे, तो हम इसके दो कंपोनेंट लेंगे, उसका डिस्टेंसेस भी लेंगे, ठीक है, इस तरह। और यहाँ पर इस तरह फोर्स लग रहा था, वेट लग रहा था, और यहाँ पर इस तरह फोर्स लग रहा था। तो चूंकि बी पर जो फोर्स लगा वो मोमेंट काज नहीं करेगा, इसलिए मैंने वो नहीं इसमें लिखा है इक्वेशन में। तो इसका कॉस कंपोनेंट मल्टीप्लाई बाय ये वाला डिस्टेंस, देखो यहाँ से ये फोर्स तो यहाँ पर अप्लाई हो रहा है, तो हम यहाँ से लेंगे ये वाला डिस्टेंस। अच्छा, तो कॉस कंपोनेंट मैंने क्या लिख लिया है, four divide by five N है, <clears throat> जिस तरह मैंने पहले लिखा था, मल्टीप्लाई बाय ये डिस्टेंस। ये मैंने किस तरह फाइंड किया है, ये डिस्टेंस मैंने इस तरह फाइंड किया है। देखो ये ट्रायंगल मैंने कंसिडर किया हुआ है, ट्रायंगल मैंने किस तरह कंसिडर किया हुआ है ये आप लोग थोड़ा समझो। बाकी पिछले क्वेश्चन में भी मैंने इस तरह किया है, अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो वो भी देख लेते तो समझ आ जाए, ठीक है। क्योंकि मुझे ये वाला डिस्टेंस चाहिए, ठीक है, ये ट्रायंगल मैंने कंसिडर किया है, तो इस ये वाला डिस्टेंस मैं किस तरह निकाल सकता हूँ, साइन थीटा से। परपेंडिकुलर को निकालने के लिए साइन थीटा की मदद लेना होगा, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास थीटा भी गिवन है और हाइपोटेन्यूज भी गिवन है, तो परपेंडिकुलर हमारे पास क्या जाएगा, हाइपोटेन्यूज साइन थीटा। ये देखो two point four sine twenty आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग क्या करें, इसके वर्टिकल कंपोनेंट, यहाँ पर इस फोर्स का वर्टिकल कंपोनेंट मल्टीप्लाई करें और उसके यहाँ से लेकर यहाँ तक डिस्टेंस तक, वो कितना होगा, वो इसी ट्रायंगल का बेस हो जाएगा। तो बेस हम कॉस कंपोनेंट से निकाल सकते हैं, वो क्या हो जाएगा, hypotenuse cos theta, base is equal to hypotenuse cos theta. तो ये हमारे पास आ जाएगा hypotenuse two point four cos theta cos twenty, ये वाला डिस्टेंस इस तरह आ जाएगा। अब आप लोगों के पास यहाँ पर ये तो फिफ्टीन है ना, फिफ्टीन किलो न्यूटन, तो ये फोर्स यहाँ पर लग रहा है, तो हमारे पास ये वाला डिस्टेंस भी फाइंड करना होगा। ये वाला डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस को फाइंड करने के लिए फिर हम कौन सा ट्रायंगल लेंगे, ये डिस्टेंस फाइंड करने के लिए फिर हम ये वाला ट्रायंगल लेंगे, फिर हम इस ट्रायंगल का परपेंडिकुलर फाइंड करेंगे। इस ट्रायंगल को परपेंडिकुलर फाइंड करने के लिए फिर हमने हाइपोटेन्यूज की वैल्यू वन पॉइंट टू लेनी होगी, ठीक है, और फिर एंगल तो वही आएगा। तो ये किया जाएगा one point two base is equal to नहीं परपेंडिकुलर, Sine theta is equal to perpendicular by hypotenuse. Perpendicular जब हम फाइंड करेंगे तो हाइपोटेन्यूज का साइन थीटा के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये किया जाएगा वन पॉइंट टू साइन ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। जब ये वन पॉइंट टू साइन ट्वेंटी हमारे पास डिस्टेंस आ जाएगा तो उसके बाद इसी पॉइंट पर हमारे पास नीचे की तरफ वेट वेट कर रहा है, तो हमारे पास ये वाला डिस्टेंस भी चाहिए, तो ये कॉस कंपोनेंट के साथ मालूम कर ले कॉस थीटा से, वो किया जाएगा base is equal to hypotenuse cos twenty. Hypotenuse हमारे पास वन पॉइंट टू है, कॉस थीटा जो है हमारे पास ट्वेंटी है, तो ये हमारे पास इस तरह ये आ जाएगा। ये देखो टेंशन और वेट की वैल्यू मैंने नेगेटिव क्यों लिखी है, क्योंकि ये इसी पॉइंट पर एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन काज कर रहे हैं। देखो इस तरह जा रहे हैं, ये भी इस तरह जाएगा। बी पॉइंट पर ये हमारे पास एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन काज कर रहे हैं, और ये इस फोर्स के नॉर्मल जो है, इस यहाँ पर जो फोर्स लग रहा है इस फोर्स के एक्स कंपोनेंट और वाई कंपोनेंट क्लॉकवाइज रोटेशन पैदा कर रहे हैं, तो इसलिए मैंने ये दोनों पॉजिटिव लिखे, ये दोनों। अच्छा, जब हम अब हमने जब हमने इक्वेशंस बना लिए तो अब इस तरह करते हैं कि सिंपली बस इसको कैलकुलेट करते, इक्वेशन को आगे ले जाते कि हमारे पास क्या वैल्यू आती है। जो हम अच्छा हमने इस इक्वेशन में एन ए की वैल्यू डाल लिया, ऊपर हमने फाइंड की थी एटीन पॉइंट सेवन फाइव हमने डाल ली इसमें वैल्यू। जो हम इसकी वैल्यू निकालते ये टू पॉइंट फोर साइन ट्वेंटी, तो इसकी वैल्यू ये आती है, ठीक है। टू पॉइंट फोर कॉस ट्वेंटी की वैल्यू ये आती है, और वन पॉइंट फाइव साइन ट्वेंटी की वैल्यू जो डिस्टेंस है वो ये आता है, और वन पॉइंट टू कॉस ट्वेंटी की वैल्यू हमारे पास ये आती है। तो फिर ये आपस में मल्टीप्लाई कर ले, ये आपस में मल्टीप्लाई कर ले, ये आपस में मल्टीप्लाई कर ले, ये आपस में, ये आपस में मल्टीप्लाई कर ले, ठीक है। जब ये आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे और आपस में ऐड हो जाएंगे तो हमारे पास ये आंसर आएगा। इससे हमारे पास सिक्स पॉइंट वन फाइव आंसर आता है। फिर ये हमारे पास इस तरह आ जाएगा। जब हम यहाँ पास थर्टी सेवन से सिक्स पॉइंट वन फाइव माइनस कर रहे हैं तो थर्टी वन पॉइंट फोर सिक्स आता है, और ये वाला इक्वेशन के इस साइड पे आ जाएगा तो thirty one point four six is equal to one point one two weight. तो अब हम यहाँ पर एक मिनट में ये मिटाता हूँ ताकि थोड़ा साफ लगे। तो अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम वेट की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। Thirty one point four six divide by one point one two, weight हमारे पास ट्वेंटी एट किलो न्यूटन आ जाएगा, ठीक है। जब किलो न्यूटन आ जाएगा तो मास को फाइंड करने के लिए हम वो इक्वेशन लिख लेंगे, W equal to M G, M is equal to W by G. W हमारे पास ट्वेंटी एट किलो न्यूटन है, किलो की जगह मैंने न्यूटन लिख लिया, थ्री जीरो डाल लिया, डिवाइड बाई नाइन पॉइंट एट, तो मास हमारे पास क्या गया twenty eight hundred fifty four K G. ये हमारे पास इसका आंसर था। ये था आज का हमारा सोल्यूशन। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ आ गया होगा। इस वीडियो को लाइक, comment और शेयर करें, subscribe भी करें इस चैनल को। और फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। engineering mechanics के इस वीडियो सीरीज़ से अगर आपको फ़ायदा पहुंच रहा हो तो काइंडली पॉजिटिव कमेंट्स करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। इस तरह वीडियोस मैं और भी अपलोड करता जाऊंगा, तो चैनल के साथ अपडेट और कनेक्ट रहे, subscribe करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।